Hello friends, welcome to tasty food with sangeeta. आज हम बहुत ही सुंदर ये लेयर्ड वाली डिज़ाइनर खस्ता mathri बनाकर तैयार करेंगे। ये दिखने में और खाने में दोनों में ही बहुत ही अच्छी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये recipe बनाना। तो सबसे पहले मैंने एक बोल लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप मैदा और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे इस तरीके से हाथों पर। मैंने mathri बनाने के लिए मैदा का यूज़ किया है, आप चाहें तो मैदा से बनाएं या फिर गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस mathri को हमें एकदम खस्ता बनाने के लिए इसमें डालना है मोयन यानी कि ऑयल। तो मैंने यहाँ पर डाला है थ्री टेबल स्पून ऑयल। अब इसे बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मिक्स कर लेना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स करिए इस तरीके से। और अब इसे मुट्ठी में बांध कर देखिए, अगर ये बंध रहा है ना आटा तो इसका मतलब मोयन परफेक्ट है, अगर नहीं बनता तो थोड़ा और डालें। अब ये देखिए एकदम परफेक्ट है। अगर इस स्टेज पर ये आपका जो आटा नहीं बंधे ना तो आप एक चम्मच तेल और ऐड कर लें। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो लगाकर हमें तैयार करना है। mathri के लिए डो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं लगाया जाता है, थोड़ा हार्ड डो लगाकर तैयार करें।
जिस तरह का डो हम पूरी के लिए लगाकर तैयार करते हैं ना एकदम सख्त, तो ऐसा डो भी आपको नहीं लगाना है। पूरी से हल्का सा सॉफ्ट डो आपको ये लगाकर तैयार करना है। आटे को अच्छी तरीके से लोच लगाते हुए आपको गूंदना है, अच्छे से गूंदें ताकि इसे अच्छे से ये चिकना स्मूथ डो बनके तैयार हो। अब यहाँ पर ये आटा मैंने तैयार कर लिया है। ये देखिए अच्छा एकदम टाइट डो है, बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, mathri के लिए एकदम परफेक्ट है। अब पंद्रह मिनट के लिए इसे आप कवर कर दीजिए और पंद्रह मिनट बाद हम mathri तैयार करेंगे। अब पंद्रह मिनट हो चुके हैं और डो भी अच्छे से सेट हो चुका है। तो एक बार और हल्के से इस तरीके से हम इसे चिकना कर लेते हैं, एक बार गूंद लेते हैं इस तरीके से। और अब इस आटे से हमें बनानी है लोइयाँ। तो यहाँ पर इस तरीके से मैं ये लोई तोड़ के तैयार करूँगी और एक मोटा सा पेड़ा मैं बना लूँगी। ये देखिए मोटा सा पेड़ा हमने ये तैयार कर लिया। और अब इसे हम बेल के तैयार करेंगे। तो बेलन की हेल्प से इसे बेल लीजिए। बड़ी सी चपाती इसकी हम बेल के तैयार करेंगे। सभी तरफ से एक जैसा बेलेंगे, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं रखना है। मैंने इसे बेलते समय कोई ऑयल या कोई सूखा आटा नहीं लगाया है, ऐसे ही ये बेल के तैयार हो जाती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अब ये देखिए बड़ी सी रोटी मैंने बेल के तैयार कर ली।
सभी तरफ से एक जैसा बेला है मैंने इसे। अब हमें इसके ऊपर लगाना है घी। आप घी या ऑयल कुछ भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने यहाँ घी का यूज़ किया है। अच्छे से लगा लीजिए पूरी चपाती पर, अच्छे से घी लगाना है आपको। अब इसके बाद आपको इसके ऊपर डालना है सूखा मैदा। पूरी चपाती पर मैंने मैदा डस्ट कर लिया है और अब इसे अंदर की तरफ इस तरीके से छोटा सा फोल्ड देना है आपको। ये दे दिया और बस अब आप इसे रोल करते जाइए। पूरी चपाती को इसी तरीके से आपको रोल करते जाना है। बहुत ही सिंपल है, आसानी से हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। बस ध्यान रखना है कि जो रोल है ना वो एकदम टाइट बनना चाहिए। ये देखिए मैं रोल करती जा रही हूँ इसे। अब ये पूरी चपाती आसानी से रोल हो गई। तो बस दोनों हाथों से अब इसे इस तरह थोड़ा लंबा कर लीजिए और अब हम इसे कट करेंगे। तो आगे वाला पोर्शन थोड़ा सा मैं हटा देती हूँ और अब डेढ़ से दो इंच के साइज़ में इनको आप कट कीजिए। ये देखिए इस तरीके से पूरा रोल आपको ऐसे ही कट कर लेना है। आप चाहें तो साइज़ अपने अनुसार थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको एक पीस उठाना है और हथेली से इस तरह दबाना है। ये देखिए दोनों साइड में डिज़ाइन आ गया।
अब आप चाहें तो इसे ऐसे ही रख सकते हैं, बट मैं यहाँ पर इसे थोड़ा सा बेल लेती हूँ। ये देखिए इस तरीके से बेलन से हल्के हाथों से इसे बेल दीजिए थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा ही बेलेंगे। और अब इस mathri के ऊपर मैं लगा लेती हूँ एक काली मिर्च बीच में, अच्छे से दबा दे इसे। ये देखिए mathri कितनी सुंदर लग रही है ना देखने में। तो इसी तरह सारे पीसेस हमें तैयार करने हैं। ये देखिए बीच में से इस तरीके से हथेली से दबाना है, थोड़ा सा फिर बेल देना है इसे ऐसे। और अब इसके ऊपर लगानी है काली मिर्च। दोनों साइड में डिज़ाइन तो आपको दिख ही रही है कितनी अच्छी बनी है। काली मिर्च को थोड़ा सा प्रेस कर दें, ये देखिए। और इसी तरह सारी mathri हमें तैयार करनी है। सेंटर में से प्रेस करें और बेलन से इसे थोड़ा बेल लें और अब बीच में एक काली मिर्च लगा दें। डिज़ाइन तो आप देख रहे हैं कितना सुंदर आ रहा है। बहुत ही प्यारी ये mathri बन चुकी है। मैंने सारी mathri बना के तैयार कर ली है और अब हम इन्हें फ्राई कर रहे हैं। तो जब आप इन्हें फ्राई करें तो ऑयल हल्का गर्म हो और गैस का फ्लेम लो हो। इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है कि लो फ्लेम पर इन्हें फ्राई करना है। और अभी हम इन mathri को टच नहीं करेंगे बिल्कुल भी। जब ये ऑयल में ऊपर आ जाएँगी ना तब हम इन्हें पलटेंगे। तो अब यहाँ पर ये देखिए ये ऑयल में ऊपर आने लगी हैं, तो बस अब हम इन्हें पलट देते हैं। तो इस तरीके से सारी mathri आपको पलट देनी है। इन mathri को फ्राई करते समय ध्यान रखें कि अगर आप इन्हें हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो ये बाहर से सिक जाएँगी, लेकिन अंदर से इनकी जो लेयर है ना वो कच्ची रह जाएँगी। तो इन्हें लो फ्लेम पर फ्राई करें ताकि से ये अच्छी तरीके से अंदर तक फ्राई हो और बहुत ही अच्छा कलर आए इनका। अब इन्हें अलटते पलटते हुए अच्छी तरीके से घुमाते हुए सभी तरफ से अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है।
अब जब mathri का कलर इस तरीके से चेंज हो जाए ना तो आप गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा दें, मीडियम नहीं करना है, बस लो से थोड़ा सा बढ़ाना है और इन्हें अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन होने तक अब फ्राई करेंगे। ये देखिए mathri का कलर बहुत ही बढ़िया आ चुका है। तो बस अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं। बहुत ही बढ़िया ये फ्राई हो चुकी हैं और इसी तरह अब सारी mathri हमें फ्राई कर लेनी है। ये देखिए दिखने में भी सुंदर लग रही है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा यमी है, एकदम खस्ता mathri बनी है। तो आप भी इस दिवाली ये mathri recipe ज़रूर ट्राई कीजिए, आपके घर में ये बच्चों को बड़ों को सबको पसंद आएंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।